जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दो जानकारियां दूंगा, जैसे कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, मोदी जी ने प्रधानमंत्री पद के रूप में शपथ ली संडे के दिन, और भी जो तमाम मंत्री थे उन्होंने भी शपथ ली। उसी के साथ उन्होंने अपना कार्यभार संभाला और उसी के साथ साथ उनको मंत्रालय भी आवंटित कर दिए गए। उनको अलग-अलग मंत्रालय दिए गए जैसा कि पहले भी था, और ये बताया गया कि वो क्या-क्या काम करेंगे। दोस्तों ये अच्छी बात है, लेकिन जितने भी मंत्री हैं ये आपके फेवर में क्या काम करेंगे, पेंशनर्स को, कर्मचारियों को, जवानों को क्या देंगे? दोस्तों आज मैं इसी पे बात करूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले पीएम नरेंद्र मोदी जी, इनके पास कौन सा डिपार्टमेंट है, ये काम क्या करेंगे, एक बार ये जान लेते हैं। कार्मिक लोक शिकायत तथा pension मंत्रालय। जी हां दोस्तों, जो पेंशनर्स की ग्रीवांसेस हैं, शिकायतें हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो भी कुछ है वो ये देखेंगे। और pension से जुड़ा जो भी मसला है, pension से जुड़ी जो भी चीजें हैं, वो मोदी जी देखेंगे। यानी pension पे जो भी कुछ बढ़ोतरी करनी हो या फिर कुछ चेंज करने हो, जो पॉलिसी मैटर हो pension से रिलेटेड, वो सारा काम मोदी जी देखेंगे। फिर दोस्तों परमाणु ऊर्जा विभाग की भी जिम्मेवारी इन पर है, अंतरिक्ष विभाग की भी जिम्मेवारी पीएम मोदी जी पे है। सबसे बड़ी जिम्मेवारी pension की। अब आपको क्या मिलेगा दोस्तों, ये देखने वाली बात है। सभी महत्वपूर्ण नीतिगत मुद्दे पीएम मोदी जी तय करेंगे। जी हां दोस्तों, जितनी भी पॉलिसी मैटर है, इंटरनल मामले हैं, pension के, शिकायत के, वो सब चीजें मोदी जी देखेंगे। यानी अगर मोदी जी चाहे तो वो आपको OROP 3 जल्दी दे सकते हैं, 8 CPC दे सकते हैं, या फिर pension बढ़ोतरी है वो भी कर सकते हैं। सारा कुछ मैटर मोदी जी के हाथ में ही है, क्योंकि इनको सौंप दिया है कार्मिक लोक शिकायत तथा pension मंत्रालय। अब किसी की परमिशन नहीं चाहिए होगी, मोदी जी ही परमिशन देंगे आपकी pension बढ़ाने को लेकर, OROP 3 देने को देकर, आपकी शिकायतों का निवारण करने के लिए जो pension पे चल रही है, सारा कुछ मोदी जी देंगे। अब देखने वाली ये बात है कि मोदी जी कब देंगे, कब आपकी परेशानी है वो दूर करेंगे। तो मैंने आपको बताया जितने भी पॉलिसी मैटर है, इंटरनल मैटर है, वो सब मोदी जी देखेंगे। अब दोस्तों इसमें वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण जी। ये पहले की तरह है, ज्यादा कुछ चेंज करा नहीं है मंत्रालय में, जो पहले थे मंत्री वो इस बार भी है। जैसे कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी है, यानी वित्त संबंधी चीजों को निर्मला सीतारमण जी देखेंगे।
फिर दोस्तों राजनाथ सिंह जी, ये है रक्षा मंत्री। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि पूरी उम्मीद है इस बार रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ही रहने वाले हैं, तो इन्हीं को बनाया गया। फिर दोस्तों अमित शाह जी, ये हैं गृह मंत्री, इनको गृह मंत्री बनाया गया। हम मुद्दे पर चर्चा करेंगे pension से संबंधी, जो मैं आपको बताऊंगा वो pension से संबंधित चीजों के बारे में बताऊंगा। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात, 8th CPC, सबसे बड़ी डिमांड, 8th CPC कब लागू होगा और कौन इसे लागू करेगा। दोस्तों 8th CPC वैसे ये पे कमीशन का मैटर है। पे कमीशन जो होता है, जो वहां पे अधिकारी गण बैठते हैं, उन्हीं का ये मैटर रहता है कि 8th CPC देना है या नहीं देना। और इसी के साथ साथ ये एक पॉलिसी मैटर है। जी हाँ दोस्तों, ये एक पॉलिसी मैटर है, पे कमीशन का मैटर है। और दोस्तों ये कौन लागू करेगा? ये लागू करेंगे मोदी जी। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी 8th CPC लागू करेंगे। 8th CPC की जो भी चर्चा है वो इन्हीं के आसपास घूमेगी, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के पास और मोदी जी के पास। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये एक पे कमीशन का मैटर है, pension का मैटर है पूरा, इसमें पे भी बढ़नी है और pension भी बढ़नी है, तो इसलिए 8th CPC लागू करेंगे यहाँ पे मोदी जी। और देखने वाली ये बात है कि कब हमें 8th CPC मिलता है, मिलता भी है या फिर नहीं भी मिलता है। वैसे मिलना चाहिए दोस्तों, क्योंकि मोदी जी को ये कार्यभार सौंपा है, तो हम ये उम्मीद करते हैं मोदी जी से कि 8th CPC जरूर लाएं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया ये एक पॉलिसी मैटर है और 8th CPC को लागू करना मोदी जी के हाथ में है और हम ये उम्मीद करते हैं कि एक एक दो हजार छब्बीस से हमें 8th CPC मिले। फिर दोस्तों एडिशनल pension का मामला ये कौन देखेगा? जैसे पैंसठ पे पांच परसेंट, सत्तर पे दस परसेंट, पिचहत्तर पे पंद्रह परसेंट। वैसे दोस्तों ये जो मामला है ये एक वित्त मामला है, वित्तीय मामला है कि इसमें कितना खर्चा आएगा एडिशनल pension देने में, पैंसठ पे पांच परसेंट, सत्तर पे दस परसेंट, पिचहत्तर पे पंद्रह परसेंट। तो दोस्तों ये जो मैटर है ये डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर देखेगा, यानी कहीं ना कहीं ये वित्त मामले से जुड़ा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, तो इसलिए इसमें जो निर्मला सीतारमण जी है वो भी इस मामले को देख पाएंगी, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, वित्त मंत्रालय। और दोस्तों इसमें मोदी जी का भी अहम रोल होगा, मोदी जी के पास इसकी कहीं ना कहीं फाइल जाएगी एडिशनल pension को लेके, लेकिन मेन जो काम रहेगा वो रहेगा डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का। अगर वहां से ये अप्रूव हो जाता है तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये भी देखने वाली बात है कि एडिशनल pension कब दी जाती है, पैंसठ पे पांच परसेंट, सत्तर पे दस परसेंट, पिचहत्तर पे पंद्रह परसेंट। लेकिन अभी जो ये फाइल है ये है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के पास, वहां से आगे ही नहीं बढ़ी है, वहां से अभी अप्रूवल ही नहीं मिली है।
फिर दोस्तों O R O P three, O R O P three आपको कौन देगा? दोस्तों ये भी मोदी जी का ही मैटर है। O R O P three में आपकी pension बढ़नी है और pension का मंत्रालय किसके पास है? मोदी जी के पास है। तो दोस्तों इसमें मोदी जी और defence मिनिस्टर साहब राजनाथ सिंह जी का अहम रोल होगा। जी हाँ दोस्तों, मोदी जी अप्रूव करेंगे, defence मिनिस्टर साहब भी अप्रूव करेंगे, तब जाकर आपको O R O P three मिलेगी। और हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि जुलाई में है या फिर कुछ महीने बाद आपको O R O P three मिल जाए। तो इनकी अप्रूवल चाहिए होगी मोदी जी की और defence मिनिस्टर साहब की। जैसा कि आपको O R O P two भी मिली और O R O P one भी मिली मोदी जी के कार्यकाल में, उन्हीं की अगुवाई में। फिर दोस्तों 18 महीने का डी ए डी आर का एरियर। वैसे दोस्तों सरकार ने यहाँ पे साफ मना कर दिया था कि 34,402 करोड़ जो भी पैसा था वो कोरोना में लगा दिया गया, उस टाइम वो लगा दिया गया, इसलिए 18 महीने का डी ए डी आर का एरियर नहीं दिया जा सकता। लेकिन तब भी पेंशनर्स को, कर्मचारियों को बहुत सी उम्मीदें हैं कि अगर मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं दोबारा तो 18 महीने का जो डी ए डी आर का एरियर है वो रिलीज करें, क्योंकि ये pension का, कर्मचारियों का ही पैसा है। तो दोस्तों 18 महीने का डी ए डी आर का एरियर कौन देगा? दोस्तों ये भी मैटर है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का और मोदी जी का। अगर अप्रूवल मिल जाती है, वैसे पैसा डिसाइड है कि इतना पैसा मिलना है 34,402 करोड़ रुपए, लेकिन फिर भी एक बार अप्रूवल चाहिए होगी यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर की और मोदी जी की। अगर अप्रूवल मिल जाती है तब आपको इसका भुगतान देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड है मोदी जी पे और डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर पे। देना चाहिए दोस्तों ये पैसा, ये पैसा देना चाहिए, ये आप ही का हक है, कोई सरकार का हक नहीं है, ये आप ही का पैसा है, बस पैसा निकालने की बात है। तो हम ये उम्मीद करेंगे कि ये पैसा जल्दी से जल्दी रिलीज किया जाए। फिर दोस्तों OROP की जो प्रॉब्लम्स हैं ये कौन देखेगा, ये कौन सुनेगा? जैसा आपको पता है एक्स ग्रुप की प्रॉब्लम भी बहुत है। OROP में जो एवरेज यूज करा गया जिसकी pension से मिनिमम pension बन गई, तो दोस्तों ये जो भी मैटर है OROP की विसंगतियां देखने का, ये हैं defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी, ये देखेंगे, और DESW department. जी हाँ दोस्तों, ये सारी कार्रवाई पीसीडीए cda से होकर पूरी फाइनल अप्रूवल के लिए इन्हीं के पास आएगी, डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट के पास और defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के पास। और OROP की जो भी ये प्रॉब्लम्स हैं वो इन्हीं डिपार्टमेंट को देखनी है। और ये हम उम्मीद करते हैं कि जितनी भी विसंगतियां हैं वो सारी विसंगतियां दूर हों वन रैंक वन pension के नाम पर, और एक अच्छी OROP 3 हमें देखने को मिले। और जो ये मैटर है ये defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के पास और DESW department है उनके पास ये रहने वाला है। तो दोस्तों ये तमाम मुद्दे हैं जो मैंने आपको समझाए कि कौन-कौन सा डिपार्टमेंट, कौन-कौन से मंत्री ये काम करेंगे आपकी प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए।
अब दोस्तों अगली जानकारी, OROP से पहले pension कम थी। जी हाँ दोस्तों, ये आप सब जानते हैं कि OROP से पहले आपकी pension क्या थी, ना के बराबर pension थी। वन रैंक वन pension पे आपकी कुछ pension बढ़ी, कुछ pension आपकी यहाँ पे बढ़ी। ज्यादा पेंशनर कहेंगे कि सर हमारी ज्यादा pension बढ़ी है। दोस्तों आपकी वन रैंक वन pension पे pension तो बढ़ी, लेकिन जैसे जैसे वन रैंक वन pension आगे बढ़ी वैसे वैसे विसंगतियां भी सामने आने लगी, वैसे वैसे विसंगतियां भी आपकी सामने आने लगी। किसी की pension बढ़ी, किसी की pension नहीं बढ़ी, किसी की pension माइनस में चली गई, यानी सब कुछ ये वन रैंक वन pension पे ही हुआ। तो जिस तरीके से आपको पहले वन रैंक वन pension पे पैसा बढ़ के मिला pension पे, उसी तरीके से जो विसंगति है उसकी वजह से आपकी कहीं ना कहीं pension भी कम हुई है। तो OROP में जो प्रॉब्लम्स हैं उसे सुधारना होगा, ताकि आगे आने वाले टाइम में जब भी OROP रिवाइज हो वो आपको बिल्कुल ठीक OROP मिले। तो दोस्तों OROP में अधिक फायदा लेने के लिए एवरेज का जो फॉर्मूला है उसमें सुधार करना होगा, कुछ ऐसा फॉर्मूला अडॉप्ट करना होगा जिससे आपको मैक्सिमम फायदा हो और आपको नुकसान ना हो। तो दोस्तों आप भी नीचे कमेंट करके बताइए कि जो 8 CPC है, OROP 3 है, एडिशनल pension का मुद्दा है, 18 महीने का DADR का एरियर है, ये जो मुद्दे हैं क्या ये मंत्री साहब आपका पूरा करेंगे, आपको कुछ देंगे? ये आप खुद ही नीचे कमेंट करके बताइएगा। बाकी चीजें मैंने आपको समझा दी कि जो भी ये सारी चीजें हैं ये किस डिपार्टमेंट के पास है, किस मंत्री के पास है और कौन क्या काम करने वाला है। बाकी दोस्तों आप सब कुछ जानते हैं कि हमें ये सब चीजें कब मिलेंगी, अभी भी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। बाकी देखेंगे दोस्तों अगले 5 साल के लिए फिर से इस सरकार को नियुक्त किया है, फिर से इस सरकार को बनाया है और हम यही चाहते हैं कि ये कुछ करे, पेंशनर के, कर्मचारियों के, जवानों के फेवर में कुछ करे। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.